Hey guys, welcome back to my channel. This is Jaya. I hope you all are doing well. Sorry video थोड़ी लेट हो गई because I am not feeling well, but फिर भी बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आए जा रहे हैं, जबकि मैंने बताया हुआ था कि अभी मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब है, इसीलिए अभी वीडियो आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, बट इट्स ओके, कोई बात नहीं। फिर मैंने सोचा कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा ही डाउट हो रहे हैं तो मैं आपकी जो भी डाउट्स है वो इस वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ। तो please stay tuned with me. और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले आज मैं डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ इंस्टाग्राम से, ठीक है, क्योंकि इंस्टाग्राम पे बहुत बच्चों की रिक्वेस्ट आई हुई है डाउट्स के रिगार्डिंग। तो सबसे पहले मैं चलती हूँ जितने बच्चों की रिक्वेस्ट है उन पे, ओके। तो सबसे पहले है क्रेज़ी प्रियंका, इन्होंने पूछा है, hi di, I show your YouTube channel and I want to ask you something and follow you. Okay, thank you, but आपका डाउट क्या है वो आपने नहीं पूछा है। आपका जो भी डाउट है please drop me a message. And next जो डाउट है वो है uh, कोइना गुप्ता, मैम NCWEB के रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट है? जैसे ही NCWEB के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे dear I will update you, so don't worry about that. Next doubt है कामाक्षी ने, नेगी, ये शायद आप पहले पूछ चुके हो। Hi di, please tell me if third semester के पूरे एग्ज़ाम्स नहीं दिए हैं और फोर्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम सारे दिए हों तो क्या फिफ्थ सेमेस्टर में प्रमोट होंगे? ये जो भी है डियर, ये आपके कॉलेज के टीचर्स पर डिपेंड करता है, क्योंकि वो लोग इस चीज़ के लिए उनका क्या क्राइटेरिया है आप लोग डायरेक्ट उनसे ही कर सकते हैं, ठीक है, उनसे ही पूछ सकते हो। इसके रिगार्डिंग मैं कुछ नहीं बता सकती। नेक्स्ट है सिया, हे दी, I have a doubt about NCWEB. अपने, आपने अपने यूट्यूब चैनल पे बताया था कि NCWEB में एडमिशन लेने के लिए CUET नहीं देना, बट एक दो यूट्यूबर्स ने अपने चैनल पे NCWEB में एडमिशन लेने के लिए CUET compulsory बताया है, या ये सिर्फ PG के लिए ज़रूरी है? तो मैंने आ, देखो, मैंने हर जगह जो भी है, हर जगह मैंने ये चीज़ पूरी सर्च करने के बाद आपको अपने चैनल के थ्रू ये भी दिखाया था कि NCWEB में सिर्फ मेरिट बेस पे एडमिशन होते हैं और SOL में। आप मेरी वो वीडियो है वो जाके देख लीजिए। ये डाउट सारे बच्चों को ऑलरेडी क्लियर हो चुका है। और CUET जो है वो NCWEB के बच्चों के लिए PG के लिए बोला गया है, क्योंकि पहले PG में एडमिशन लेने के लिए मेरिट बेस्ड भी होता था और एंट्रेंस भी होता था, बट इस साल से मेरिट बेस्ड नहीं है NCWEB के लिए, वो भी PG courses के लिए बोला गया है इसमें। तो अभी तक कुछ ऐसा नहीं बोला है कि आपको UG courses के लिए CUET देना है NCWEB में, वो ओनली फॉर PG courses है, ओके। और बाकी जिन्होंने बताया है I hope आप मेरे को उनका लिंक सेंड कर सकते हो, क्योंकि मैंने अभी तक नहीं देखा है कि किसी ने ऐसा बोला होगा। हेलो दीदी, फर्स्ट नेक्स्ट डाउट है शिफा खान। हेलो दीदी, first of you for thank you, hard work for us, it's okay, welcome. मुझे आपसे पूछना है NCWEB में एडमिशन के लिए ऑनलाइन कॉलेज प्रेफरेंस कैसे चूज़ करूं? ये प्रोसीजर अभी हो रहा है या अभी स्टार्ट नहीं हुआ, क्योंकि कट ऑफ पहले, कट ऑफ से पहले कॉलेज प्रेफरेंस चूज़ करना पड़ता है। क्या NCWEB के फॉर्म आ गए?
नहीं, ये सब आपको मैं बताऊंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जैसे ही NCWEB के एक बार फॉर्म आ जाएंगे तो उसके बाद सारा क्राइटेरिया आपको कैसे, मतलब क्या क्या करना है, क्या प्रोसीजर है, वो सारा मैं आपको बता दूंगी। So please don't worry about that. आपको कॉलेज के जो भी प्रेफरेंसेस फिल करने होंगे वहाँ पे आप कर सकते हो, जो आपके नियर बाय होंगे और आपके जो नियर बाय होंगे कॉलेज उनको फिल करना, और बाकी जो थोड़े बहुत कुछ जो पर्टिकुलर अच्छे कॉलेज है मैं उनका भी आपको वीडियो में उनके लिए भी एक वीडियो प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है। नेक्स्ट है नायरा चौहान, हेलो दी, मेरे ट्वेल्थ में सिक्सटी नाइन समथिंग परसेंट बन रही है बेस्ट फाइव की, तो क्या मुझे हंसराज कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है? ट्वेल्थ में सिक्सटी नाइन बन रही है तो सिक्सटी नाइन में तो देखो मैं नहीं बोलना चाहूँगी, बस सिक्सटी नाइन में हंसराज कॉलेज में एडमिशन मिलना इट्स लिटिल बिट डिफ़िकल्ट। तो आप नेक्स्ट दूसरे कॉलेज में भी ट्राई कर सकते हो, but I hope so, hope for best, क्या पता कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए अभी कट ऑफ पे डिपेंड करता है, कट ऑफ किस कैसे आती है। नेक्स्ट आउट है प्रीति मैम के NCWEB में एडमिशन के लिए कोई फॉर्म फिल करना पड़ेगा अभी और इसके एडमिशन ओपन हो जाएंगे तो प्लीज़ आप हमें इन्फॉर्म कर देना। बिल्कुल I will inform you, इसके लिए आप बिल्कुल भी मत घबराओ मत, मैं आपको जो भी है जैसा भी है सारी चीज़ें टाइम पे इन्फॉर्म कर दूँगी। ओके, सो नेक्स्ट है आशु दीदी, मैं थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद का अभी से ओबीसी का सेंट्रल सर्टिफिकेट बनवा लूँ, ठीक रहेगा, काम तो कर जाएगा। येस, आपको ओबीसी का सर्टिफिकेट बनवाना ही पड़ेगा। जितने बच्चे ओबीसी से बिलोंग करते हैं, एससी से बिलोंग करते हैं, एसटी से बिलोंग करते हैं, आप लोगों को अपना अपना ही सर्टिफिकेट बनवाना है क्योंकि आपका ही चलेगा। मैंने सीयूटी के लिए बनवा रही हूँ तो ये सेंट्रल का ओबीसी सर्टिफिकेट NCWEB में काम आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। या अभी वेट करूँ जब एडमिशन स्टार्ट होंगे तब बनवाऊँ? नहीं, जब एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे तब तो आपको डॉक्यूमेंट देने हैं वहाँ पे, तब आपको वो बिल्कुल भी टाइम नहीं देंगे बनवाने के लिए, ठीक है। तो आप बनवाओ, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करो क्योंकि अभी आपके पास बहुत अच्छा टाइम है। एडमिशन कभी भी स्टार्ट हो सकते हैं, आफ्टर मई जून में एडमिशन स्टार्ट हो सकते हैं, तो जितना भी आपके पास टाइम है आप उसको बनवाओ अपना सर्टिफिकेट। नेक्स्ट डाउट है Saleha, hello ma'am, good morning, I just saw the video you posted, thank you for clearing the doubt, may God bless you. Thank you so much, thank you so much. Next out, next है Neha Prajapati, BA programme OBC. अच्छा, इस इनका डाउट मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दिया था कि मेरे सिक्सटी परसेंट है, NCWEB में एडमिशन हो जाएगा। तो depend on your course and category कि आपका कोर्स क्या है और कैटेगरी क्या है। आपको बीए लेना है तो सिक्सटी परसेंट में आराम से हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा आ, ये इंस्टाग्राम के डाउट्स हैं, ठीक है। ये जितने भी रिक्वेस्ट में भी थे मैं वो चीज़ वो क्लियर कर चुकी हूँ। तो नेक्स्ट हम चलते हैं टेलीग्राम पे, क्योंकि टेलीग्राम पे भी काफ़ी दिनों से मैसेज आ रहे हैं। सबसे पहले डाउट है खुशी दी, मेरी सिक्सटी टू परसेंटेज आई है ट्वेल्थ में अकाउंट्स में, आ, पर मैं पास हूँ। तो I know sixty two percent है तो पास ही हो गए, मेरा एडमिशन हो जाएगा NCWEB में, कैटेगरी NCWEB कैटेगरी में जनरल कैटेगरी है और आपको अकाउंट्स है तो ऑब्वियस ही बात है बीकॉम लेना है, तो मतलब इतनी जल्दी नहीं होगा, बट सेकेंड या थर्ड कट ऑफ तक हो जाता है सिक्सटी परसेंट थर्ड या फोर्थ तक। So don't worry about that. Next हम चल रहे हैं अपने डिस्कशन ग्रुप में। दी मैंने आज साइबर कैफ़े में पता किया तो उन्होंने कहा NCWEB में एडमिशन के लिए भी सी यू टी का रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है क्योंकि ड्यू के अंडर ही आता है। तो ये बच्चों ने आपस में बात करी, नहीं नहीं बहन ऐसा थोड़ी होता है। निशु शर्मा, बाकी पता नहीं। C U T N C web में पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए है, अंडर ग्रेजुएशन के लिए C U T C U T की नीड नहीं है। बट मैं अभी ही पूछ के आई थी उनसे कि कब तक निकलेंगे फॉर्म, तो उन्होंने कहा सी यू ई टी के लिए रजिस्ट्रेशन कराई थी ना तभी होगा एडमिशन। आपको मास्टर्स करनी है या ग्रेजुएशन? ग्रेजुएशन, तो इसके लिए मेरिट बेस्ड ही होगा एडमिशन। अच्छा ओके, बाकी दीदी ही बताएंगी अब तो कुछ, निशु शर्मा ने बोला है। हाँ वैसे सी यू टी नहीं है इसके लिए, ओके। कामाक्षी नेगी दी इफ़, ये तो मैंने डाउट क्लियर कर दिया। तो कोमल चिल्लर दी बस आप मुझे ये बता दो कि NCWEB के एग्ज़ाम किस किस मंथ में होते हैं। आप मुझे ये बता दो कि NCWEB के एग्ज़ाम किस किस मंथ में होते हैं। तो NCWEB के एग्ज़ाम जो भी हैं आपके मई सेमेस्टर वाइज होते हैं, ठीक है। आपके वन ईयर में टू सेमेस्टर होते हैं, तो उस हिसाब से आपके एग्ज़ाम सेमेस्टर वाइज कुछ एक होगा। आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर का I think मई या जून में होगा या फिर दिसंबर में होगा, ऐसे होंगे आपके एग्ज़ाम्स, ठीक है। इस चीज़ के लिए मैं आपके लिए एक्सपीरियंस वीडियो लेकर आऊँगी एक न्यू बच्चे का, जिनका एक्सपीरियंस आपको मैं अपने चैनल पे शेयर करूँगी आपके साथ। नेक्स्ट है पूजा मिश्रा, हेलो दीदी मैंने ट्वेल्थ में सेवेंटी फोर परसेंट आए हैं, क्या मैं NCWEB में एडमिशन ले सकती हूँ, प्लीज़ बताइए। येस, आप NCWEB में एडमिशन ले सकते हैं सेवेंटी फोर परसेंट के साथ। नेक्स्ट है Rashi Suri, hello ma'am I have a doubt. Ma'am मुझे एक डाउट है कि NCWEB की कट ऑफ परसेंटेज कैसे कैलकुलेट होगी, ट्रांसलेट टू इंग्लिश। मैंने कॉमर्स विदाउट मैथ्स ली थी तो मुझे मैथ्स की जगह हिंदी आ, हिंदी मिली। मतलब आ, अच्छा मैंने कॉमर्स विदाउट मैथ्स ली थी तो मुझे मैथ्स की जगह हिंदी मिली। विदाउट मैथ्स ली थी तो नो नो इशू, मतलब बेस्ट फाइव जो आपके सब्जेक्ट्स हैं you need to calculate best five subjects percentage, ठीक है। तब आपको बेस्ट फाइव सब्जेक्ट की परसेंटेज आप जोड़ोगे तब आपका उसमें ऐड हो जाएगा, और बेस्ट फाइव में आप अपना एडिशनल सब्जेक्ट भी काउंट कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये थे टेलीग्राम के डाउट। अगर एक आध डाउट रह गया हो तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हो। I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो से ज़रा सी भी हेल्प मिलती है तो please guys do subscribe my channel. And आपको जो भी डाउट है, जो भी क्वेरी है regarding NCWEB, then please आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर दो। मैं वीडियो के थ्रू ही आपसे डाउट क्लियर करूँगी सबके, क्योंकि ईच एंड एवरी डाउट जो है वो मैं सिंगल सिंगल करके ऐसे नहीं क्लियर कर पाऊँगी, इसीलिए आप लोग मेरे को कमेंट कर दो। कमेंट्स में आप लोग ड्रॉप कर सकते हो अपने डाउट्स, क्योंकि फिर मैं वो वीडियो के थ्रू क्लियर कर सकती हूँ। तो इस वीडियो में मैंने सिर्फ अभी इंस्टा एंड टेलीग्राम के डाउट क्लियर करे हैं, क्योंकि अभी मेरी तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है, तो इसीलिए मैंने अभी ऐसे ही क्लियर कर दिया है जो बहुत थोड़े बहुत डाउट्स थे। बट यूट्यूब के अभी बहुत ज़्यादा डाउट्स हैं, then I will clear your doubts आई थिंक मैं कल वीडियो अपलोड करूँगी, तो कल मैं हो सकता है वीडियो जो भी आपके यूट्यूब के डाउट्स के रिगार्डिंग कल मैं वीडियो लेकर आऊँगी। देन उसके बाद आपको मैंने बोला था कि आप मेरे को बता सकते हो कि आपको लाइव सेशन कब चाहिए और कौन सी डेट को चाहिए, किस टाइमिंग पे चाहिए, तो हम लाइव भी डाउट आपस में डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। सो आई होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thanks for watching my video. Thank you.